कोरोना संकट और लॉक्डॉन के बीच भाजपा नेता और कारेकरताओं ने प्रदेश सरकार के वादा खिलाफी एवं सराब बंदी सहित अन्यमुद्दों को लेकर अपने अपने घर और दुकान के सामने एक दियुसी धर्ना प्रदशन किया। प्रदशन करते नजर आये। इस प्रदशन का अंदाज कोरोना संकट और धारा 144 के मद्दे नजर बदला हुआ दिखाई दिया। जिसमें कारेकरता किसी एक जगा पर एकत्रित ना होकर अपने अपने घरों और दुकानों के सामने बैट कर धर्ना प्रदशन किया। इस तरह से 36 गड़ की जंता को छला जा रहा है। धान के मुद्दे भी उन्होंने वादा खिलापी की 25 सोर पर समर्थन मुल्य की बात कही। और अभी तक किसी भी किसान को 25 सोर पर नहीं मिला है। बिहार और कुछ-कुछ और प्रदेशे वहां भी सराब के दुकाने आज भी बंद है। और एक कोरोना महमारी के पहले से भी बंद है। यह राज्य सरकार का फैसला है नीती का फैसला है और उन्होंने अपने हाथ में गंगा जल को लेकर जूटा है। हाटी जंता पार्टी के प्रदेश के नित्वति रॉत कश्वास का फूरा से ना दूख़ा हूँ क्योंकि कांग्रे पूर्णने सर्कार बनाने के पहले बहुत सारी जूटेिक तस में जंगा जल को लेकर हाथ में लेकर खाई थी और सरकार बनने के बाद वारा खिलाबी की है जैसे सराब बंदी की बात कहीं नहीं की अभी देख रहा है कि कोविड-19 कोरोना महमारी से पूरा विश्वजुद है और सरकार ने 45 दिनों के बाद फिर से सराब की दुगाने को ठोल दिया है जो कि एक असोमी क्रिफ्ट है मौरफ सा वारा खिलाबिक है उसी तरकार से किसानों के साथ को बहुत अध्याय हुआ है जैसे 25 सो रुपए में तोकन देने के बावजुद उन्होंने द्रान की खरेदी बिल्कुल नहीं की है प्रदेश में सराब बंदी किये जाने सहित अन्यवद्दो को लेकर नगरपाली का अध्यक्ष धन्हा प्रदर्शन में डटे हुए थे कोरोना महमारी को देखते हुए इन्होंने जो सराब दुगान खोली है इसे सोसल डिस्टेंस का आला नहीं हो रहा है और इससे बहुत खत्रा है इससे सराब बंदी को ततकाल बंद करना चाहिए और रुपैस सरकार ने सिराब बंदी के लिए जंगा जल लेकर किसंद करेंगे अभी पानी गिर्णे से फवसल का नुक्सान होना ओला गिर्णे से ततकाल किसानों को मौजा देना चाहिए मज़ोर जो आ रहे हैं बहार के दूर आंचल से उनको यिलिए सारी वियुस्ता करन देनेक्स टीवी के लिए गरिया बंचे राधिस यामसोन वानी और रितेस यादों की रिपोर्ट